यदी उनिवर्स का यदिड्डे अलौकिक संदेश तुम्हारी आखों के सामनी से भी इस छण गुजर रहा है मेरी प्रिय यहा कोई संजोग नहीं है यह मर्जी है मेरी कि तुम तक मेरा ये संदेश अभी पहुँचे यह संदेश तुम तक एक तरंगों की माध्यम से पहुच रही है तुम्हारे कदम इस छण बढ़ रहे हैं सफलता की ओर, समरिध्धे की ओर तुम बहुत अनमोल हो सब के लिए तुम इस बात को अकसर भूल जाते हो थोड़ी सी विपत्ती, थोड़ी सी आपदा, जैसे ही आती है तुम घबरा जाते हो प्रकृती सब के साथ नयाय करती है तुफान यदि तुमारे जीवन में परवेश किया है, तो इसके बाद आविशक रूप से खुश्यां भी परवेश करेगे यदि तुम अपने जीवन में अत्यदिक हलचल महसूस कर रहे हो तुम्हें ऐसा लग रहा है, जैसे तुम्हारे साथ कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा और भविश्य में भी कुछ अच्छा नहीं होने वाला तब ऐसी परिस्थिती में मेरी प्रेव प्रथम अपने मन को शांद करो अपने अनमूल होने की बात को हमेशा याद रखो हर एक मनुष्य एक रतने के समान है उसके जीवन का एक उदेश्य है तुमने रर्था की इस रिष्टी पर नहीं आये हो तुम्हारे आने के पीछे कुछ मकसद है परम्पिता परमेश्वर का किसी का जीवन तुम पर आसरित है किसी की खुश्या तुम पर आसरित है इसलिए तुम्हें अपने साथ साथ उनके बारे में भी सोचकर खुद को बहु मुली समझना होगा तुम अकेले नहीं हो वक्त का ये बहिया घूम अवश्य रहा है परंतु युनिवर्स की शक्तियां समान डूप से तुम्हारे साथ कारी कर रहे है तुम तक अपनी उर जाएं अपनी शकरात्मक तथे और शक्तियां भीजने का परियास कर रहे है खुश रहो अपने मुल्य को समझो